पश्यती पश्यदे वस्यकाव्यम दम्णमार अजीर्यती waitit विश्णव कर्मानी पश्यता यतो व्रताणि पस्पसि इंद्रस्यों युझ्या सख skept अरे सब पेरे भीतर है आरोग के भीतर है रोग भी भीतर से मिटेंगे और भीतर ही आरो कमीं बहर से नहीं आए ज्यान भी तेरे भी तर। तो अपने भीतर की ज्योत जलाओ जिस दिन तेरे भीतर का अधेरा चट जाएगा उस दिन तो जे भीतर से भगवान मिल जाएगा गीता में भगवान शुक्रिश्ण भी यही कहते हैं इशरा सरभूताना प्रदेशे और ज़न अपिष्ठर तो तो क्यों है निरावश उतिष्ठता जाग्रता प्राप्राप्राप्रानिबोधता उतिष्ठता जाग्रता प्राप्राप्रानिबोधता ख्षरस्यधार अनिष्टाद रत्याद रगंपता सत्काव्योवदन योजागारह तम रिचक्कामयंते योजागारह तम सामार्यंती योजा गारा तमयम सो माहर राहम अस्मी सक्खे लेगा उठे जा अस्पन में क्या पड़ एक कविता सुनते थे ना बहुत छोटे बच्चे थे उठे जाग मुसाफिर भोल कोई अब ने कहा जो सोबत है उठे जाग मुसाफिर भोल कोई अब रहने कहा जो सोबत है जो सोबत है जो जागत है सोबत है तुकनी दस्टे अचिया खोल जरा और अपने प्रभू से पेतन लगा और अपने प्रभू से प्रेज लगा यह पीत खरन के लिदेशन की उजागत है तुसोबत है यह पीत खरन की दीद नहीं का पुचागत है तुसोबत है जाग मुसाबिर भोल कोई अब रहन कहा जो सोबत है अब रहन कहा जो सोबत है तो यह कपालवाति अंतर जागरण है मुलधार से सस्रार तक अश्ट चक्रा नवद्वारा देवा नंपुर अयुध्या हिस्या मृन्या कोशस और गोजोत शाप्रता आठ चक्रणों द्वार तेरे भीतर यह दे हैं अयुध्या यही काशियीति मत्रा यही मानिस तरोवर है बाहर के अयुध्या में मंदिर नहीं बन पाया कोई बात नहीं तो अपने भीतर को तो मंदिर बना वह भी बन जाएगा बाहर का मंदिर तो बन जाएगा मैंने सेकरों हज्जारों मुसलमानों के नेताँ से बात करी ने का बही पहना बात चाहिए क्या आयुध्या में मंदिर बनना चाहिए भो भी बापाजी बनना चाहिए हमारा तो कोई क्लीय मंहीं अब लहीं दू experienced선 को पता है बावर तो कहीं उदर रूस के पास एक छोटे से कहीं देश में पैदा हुआ था और वहां से उसने जब वहां गद्दारी की थी देश के साथ तो उसको देश निकाला दे दिया तो वह यहां आ गया भई बावर तो इंदुस्तान में पैदा है नहीं हुआ और ये देश नहीं पुरी दुनिया जानती है राम आयोध्या में पैदा हुआ वो तो है इजरी में भूबी तो उसमें किसी को विवाद लिए दरसर ये राजनेता जहां घुच जाते हैं न वहां गटबड़ी कर लिए तो आयोध्या में मंदिर बनाने में मुसल्मानों को तकलीफ नहीं है उसमें कुछ अराजक सब तो घुच गुच गए उनको तकलीफ लिए तो हर मुसल्मान बोल मैंने तो टीवी उंट्रों में आज आपने देखा होगा आज सब मुसलिम नेता और जिरुन केस कर रखा उनको मैंने जब आयोध्या में शीविर हुआ वो जिले का नाम भी दुरुभाग्ये से फैजा बाद है मैंने का कितना बड़ा दुरुभाग्ये है कि आजाद भारत में एक परिवार के नाम आधे से ज़्यादा सरकारी योजनाए सरकारी संस्तान सारा आधे से ज़्यादा देश एक परिवार के नाम कर दिया गया लेकिन भागवान राव जिस धर्ती पर पहदवे उस जिले का नाम भी आयोध्या तुमने नहीं किया शर्म आनी चाहिए तुमको मैं किसी परिवार का एक विरोधी नहीं हूँ लेकिन मैं कहता हूँ इस देश में क्या किर्शी मुनी सादू संत मात्मा फकीर करांतिकारी कोई ही नहीं एक ही परिवार पैदा हुआ इस देश के नाम आधे से जादा हिंदूस्तान कर दिया थे एरपोर्ट हो स्कूल हों, कॉलेज हों, यूनिवर्शिट हों, सड़क हों, भवन हों, सरकारी योजना हों बहुत कुछ करना है और अंग्रेजों के नाम से अभी तक इस देश में बहुत से साहर कॉलेज बहुत कुछ बसा हुआ है यह कोई भी आदाद मुल्क गुलामी की निशानियों को समेट के नहीं रखता है बलकि गुलामी की निशानियों को मिटा किया रखता है हमने तो सारी गुलामी की निशानियों को सुदो के रखा हुआ है वासको डिगामा जिसने हिंदुसान लूटा कारजन जिसने हिंदुस्तान को लूटा बरबाद किया तबाह किया और एक उधर और सहर है उधर चंडीगड़ से उपर क्या ना मैं उसका डाल हो जी सब और इधर विक्टोरिया मैंने ये एक तो बड़ी जाधे च्टी जादे नहीं उसके ओपर वी से नंबर सुरू होता है हिंदुस्तान में भी मैंने का बड़ी का मतलब क्या है बोलवी का मतलब विक्टोरिया ननका विक्टोरिया मर गई उपर स्वर्ग में नर्क में जहां भी गई होगी लेकिन जहाज उसके नाम से तुम अभी भी चलाते हैं तुमको शर्म नहीं आते हैं सारे ऐसे काम हो रहे हैं हिंदुस्तान में सारी गुलामी की निशानियां सिक्षा हमारी वही बिटिश एजुकरेशन सिस्टम टी बे मैं का लेका कानून भी आंग्रेश उकिन का है अपना कुछ है यह niew alley खोशे साल पहले अंग्रेश चले गए आज कहरी प्स्ती हमारे इंदुस्तान के बच्चों को गाउं के बच्चों को गड़ीब के बच्चों को यही भारतिया भाशाओं में पढ़ाया जाए तो गड़ीब बच्चा रेडी चलाने वाले का ठीला चलाने वाले का किसान का बच्चा भी ISIPS आफिसार ड्र-इंजिनियर साइन्टिस्ट बन सकता है। बाहर के भाशाओं में पढ़ाओ। इसा बताओ, इटली में किस में पढ़ाते हैं? जो इटली चोटा सा देश है इटालियन में पढ़ाते हैं जर्मनी में किसमें पढ़ाते हैं जर्मनी फ्रांस में फ्रेंज में और जापान में कि अब टेक्नोलोजी को तो बहुत अच्छा बाना जाता है अरे साइंस और टेक्नोलोजी भासा में नहीं बेन में होती है बेवकुब हो अपनी भासा का मैं अपमान कर दिया औड़ा पड़ांतर जयसा ही है तो एक इक प्रांतर की बहाशा में क्यों नहीं अपने टोक्टर इंजियरं सेंट्स बना सकते राष्टीर है पड़ाओ जय लिएस आतरी ज़बा और हकिरोगा ने का दरूर सुधाय में आपको चार्टेंट एकाउंटेंट बनना है, एमबीए करना है, आपको डॉक्टर इंजिनियर्स स्टेंटिस्ट बनना है, तो क्या पढ़ना पड़ेगा भोलो? अंग्रेजी, मैंने का ये अंग्रेजी पहले चले गए 64 साल पहले, और ये अंग्रेजी आज भी खून पीड़ी है सब का, इस अंग्रेजी को भी देश निकाला देना है, ये थोड़ी थोड़ी रहे बस, इतना जितना दुनिया के लोगों से संपर काम करने में काम है, सारी मिद्निस की भासा भी अलग है, एक छोटा सा यूरोप और उसमें भी थोड़े से देश हैं, यूरोप के भी सब देश अंग्रेजी, दुनिया में सबसे ज्यादा दोई भासाइं बोलनी जाती है, एक हिंदी और दूसरा चैन्टिश, जलो, कबाल भाती कर लो, बले बाब, आप जब आसन देते हो तो बूल जाते हैं, तो स्टोक लगाना बूल जाते हैं, बहुत को से बतन में ठीक करना है, चार तरफ देश लुट रहा है, परबाद हो रहा है, चनोतियों से घिरा हुआ, यहाँ पर भी बहुत हिंसा को आपने जेला, यह नक्सल वादे, माओ संतों से पक्षपात किया के अंदर सिरकार में, जिलों से पक्षपात किया, बजट के वित्रान में पक्षपात किया, डबलमेंट में पक्षपात किया, यूनिवर्शिटी कोलेज देने में पक्षपात किया, कोलेज, यूनिवर्शिटी हैं सबसे ज़्यादा कहा हैं, जहा कि एक एक कॉंशिट यूंसी में जहां पार एक बड़े-बड़े मगरमच्छ हैं इन्होंने अपने अपने कॉंशिट यूंसी में तो पच्छी सुजार पसाफ साजार कोड़ को पज़त मना के ले गए और तिन सुखिया को तिन के मिले दिपरुगड का अपने डबरु बजाता रहो उसे पहले धेमा जी से मैं आके आया देमा जी से मैं जब दिपरुगड आया तो एक फुल बन रहा है दस साल पो हो गए मुझे लगता है आगे पच्छी सालों में तो बनी जाएगा हो और तब तक उसके पीलर्ड है जाएंगे नीचे वाले मैंने का जब तक उपर सलय पढ़ेंगे तब तक पीलर्ड की रुपेरिंग का टाइम आजाएगा और बात में कहेंगे अब दुपारा बनाना पढ़ेगा ये विकास के लिए योजनाई नहीं बनाते हैं जिसे लंबा चलेगा लूट में रहो ये साब ठीक करना पड़ाएगा हिंदुस्तान बहुत मुरी आना था करो कबाल बाती करते हैं एक कांग्रेस के नेता मुझसे पूछते हैं बाबा तेरे पास कितनी संपत्ती है कि कपाल बाती कर रहे हैं तुम भी बड़े कॉंसेस होगे मैंने का मेरे पास में ना एक रुपे की संपत्ती जे भी नहीं ना देश और ना किसी भी देश के बैंक में खाता अरे कॉंग्रेसियो तुम बताओ ये इटली के आठ बैंक क्यों लेकर क्या ये इंदुस्तान बा आठ बैंक तो इटली के लेकर क्या आगए और चार शिजर लेंड के लेकर क्या आगए ये मेरे पास में पूरी लिष्ट है आप भी रिजर्व बैंक आफ इंडिया अर्बियाई की वेब साइट पर जाकर के देख ले ना आठ बैंक इटली के चार बैंक स्वुजर लेड के चोर बैंक उकों को पुला रखाता इक उने को बूला रहे पहले इनको बाहर ले जाना पड़ता था मोले इस दर जर से बेंजना पड़ता था बड़ा जोकिम था व federal यहीं आ जाओ ना वजला भीर तो हमें फोरा खुरवाया आप लोगोंगों कार्फ तो खुरता खुलवाय कि थो हैं उसे ने में खुब गषения के खुबए दुनिया का सब दूब से बड़ा ब्यद्स सबसे नोटे रहे बैंक का नाम बता हूँ तो यूब्य is गयोड पर है प्ले चोर बंक बार थे उनको यहीं बुला लिए भर बाहर ले जाने में दिक्कत ओड़ी यह अब तो लॉठो खोले लूटने आए थोड़े बहुत पहले लूटते थे लजिए भीडिते मुझे लगता है कॉंग्रेस को अपने ही कारणामों के बारे में पता नहीं है। पहले मैं कॉंग्रेस को निशाना नहीं बनाता था, लेकिन बाबा पर निशाना उन्होंने पहले साथा, पहले उन्होंने किये। पहले में सिस्टम के खिलाब बात कर रहा था अब बाबा को छेड़ा है तो बाबा छोड़ेगा नहीं तो पहले हमारी निक्वारी की गई रीजिनल एकॉनोमिक्स इंटेलिजेंस कमेटी बनाई एक बहुत पाउरफूल कमेटी होती है